Hey guys, welcome to my channel and welcome to a new vlog here in Goa. So आज हम बस ऐसे ही नॉर्मल सा एक व्लॉग करेंगे, मतलब करंट सिचुएशन देखेंगे calangute की और कैंडोलिम वॉक करेंगे, calangute से कैंडोलिम वॉक करेंगे। बहुत छोटा सा व्लॉग करने वाला हूँ, ज़्यादा बस नॉर्मल सिचुएशन आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पे कैसा क्या चल रहा है और कैसा क्राउड है। आज है ट्यूसडे, तो बस जहाँ से स्टार्ट होता है वो गुजराती रेस्टोरेंट, वहाँ से वॉक करते करते कैंडोलिम में एंटर करेंगे और current crowd and current situation देखेंगे। ऑलराइट, सो बने रहिए इस वीडियो में। अगर आपको चैनल पसंद आ रहा है, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं, then please hit the subscribe button. So देर ना करते हुए let's go ahead and check out Calangute and Candolim. तो गाइस सामने वो रोड है calangute वाली और मैं खड़ा हुआ हूँ, ये गौरावाड़ वाली एक रोड है उस पर। यहाँ पे एक स्पाइसी बेला करके रेस्टोरेंट है, उसके जस्ट आगे एक आरव गेस्ट हाउस है, ब्लैक कलर का बोर्ड लगा हुआ है। थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाता हूँ, ये देखिए, ये आरव जो गेस्ट हाउस है काफ़ी नया गेस्ट हाउस है और इसमें 8 रूम है और रेट चालू होता है 800 से लेके 1200 1500, डिपेंड करता है क्राउड और सिचुएशन पे। सो अच्छा गेस्ट हाउस है, do check out. And this spicy Bela also, do check out this place. तो ये रोड है और यहाँ पे एक ये रेडी जो आप देख रहे हैं, ये स्टॉल देख रहे हैं, लेट नाइट ओपन रहता है 3-4 बजे तक मॉर्निंग में। चाइनीज़ फूड वगैरह, मैगी और ये सब, नारियल पानी वगैरह मिल जाता है। तो ये अब हम आ गए calangute वाली रोड पे। यहाँ पे सामने चावलाज रेस्टोरेंट है और देखिए क्राउड दिख रहा है थोड़ा बहुत, बसेस भी हैं, कार्स भी हैं। उधर सामने calangute की तरफ जाएंगे, उधर बीच में जो चर्च है वो है, और इस तरफ जाएंगे तो कैंडोलिम रहेगा। हम थोड़ा वॉक करेंगे कैंडोलिम की तरफ। तो अच्छा खासा क्राउड है गाइस रोड पे, कार्स वगैरह भी हैं। यहाँ पे गुजराती जो रेस्टोरेंट है इसमें भी ठीक ठाक क्राउड है आज। तो ये जो कार वगैरह खड़ी हुई हैं, पार्क हैं, ये यहाँ पे लोग जो लंच कर रहे हैं उनका है। सामने एक वाइन शॉप है यहाँ पे, ब्लैक डॉग करके जो लिखा हुआ है, जायसवाल वाइन, ये वाइन स्टोर है। तो मतलब आजकल जो आफ्टरनून रहती है यहाँ पे काफ़ी क्राउडेड रहती है, काफ़ी क्राउड देखा जाता है। कल मंडे था, कल भी बहुत क्राउड था। पानी पूरी खानी हो यहाँ पे 40 रुपये में 5 पानी पूरी मिलती हैं। goa में पानी पूरी बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत महंगी है। तो ये देखिए सामने वो रेस्टोरेंट जो मैंने बताया था आपको, इंडियन ढाबा, इसका ऑलरेडी मैंने एक ब्लॉग किया हुआ है। तो यहाँ पे खाना बहुत सस्ता, बहुत अच्छा और क्वालिटी में मिलता है। तो do check out this place guys, Indian dhaba, और फुल पोर्शन बहुत अच्छे मिलते हैं।
मेरा ये व्लॉग बनाने का एक और मोटो है कि करंट जो हालात हैं, सिचुएशन है, अभी कैसा चल रहा है, वॉक करके मैं थोड़ा आपको दिखाऊं, कुछ प्लेसेस यहाँ के दिखाऊं कैसे क्या हैं। यहाँ पे देखिए ओवर the flame काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट है, ओपन एयर रेस्टोरेंट है, काफ़ी प्यारा है, open air over the flame. Live music वगैरह भी रहता है यहाँ पे। रात में बड़ी स्क्रीन भी लगी हुई है जहाँ पे आप मैच वगैरह का भी इंजॉय कर सकते हैं। This is over the flames, road पे है और ओपन एयर है, अच्छा एम्बियंस रहता है रात में। यहाँ पे ये सुक्को थाई स्पा है। यहाँ पे एक जनरल स्टोर है, अगर आप लेट नाइट कुछ लेना चाहते हैं ये भी चेकआउट कर सकते हैं प्लेस। सामने आर्ट गैलरी है, मारियो आर्ट गैलरी। यहाँ पे एक प्लेस है ला ग्रांदे, नया ओपन हुआ है अभी रिसेंट। और this is greater Punjab, ये भी लेट नाइट ओपन रहते हैं। और उस तरफ कान्हा प्योर वेज है, this is Kanha pure veg restaurant. यहाँ पे भी ठीक ठाक क्राउड रहता है। जितने भी प्योर वेज रेस्टोरेंट रहते हैं ना, उनमें बहुत अच्छा क्राउड रहता है। तो अभी हम जैसे ही ये ब्रेकर क्रॉस करेंगे, यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेकर है, ये ब्रेकर क्रॉस करने के बाद हम आ जाएंगे कैंडोलिम में। इस रोड पे भी बहुत अच्छे अच्छे प्लेसेस हैं स्टे करने के लिए। इस रोड से अगर आप जाएंगे तो लॉरीज इस तरफ से भी जा सकते हैं। लॉरीज जो बीच चेक मैंने आपको दिखाया हुआ है वो। और यहाँ पे एक टेंपल है सामने, जो ये रोड जा रही है अंदर बहुत गेस्ट हाउस, रिजॉर्ट्स, बहुत होटल्स हैं, कायरिड है सामने। तो इस रोड पे भी बहुत अच्छे अच्छे होटल्स एंड रिजॉर्ट्स हैं। अच्छा प्लेस है यहाँ पे, जितने भी आपको जगह मैं दिखा रहा हूँ गुड प्लेसेस हैं स्टे करने के लिए। और this is cake shop हो भैया। सामने अभी ये नया प्लेस ओपन हुआ है, दिल्ली दरबार। इनकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं, तो यहाँ पे भी अभी ओपन किया है। नॉर्थ इंडियन फूड चेकआउट करना चाहते हैं गोवा में, ये सब प्लेसेस अच्छे हैं। सामने hyatt centric 5 star hotel.
अच्छी प्रॉपर्टी है ये भी स्टे करने के लिए अगर आपका बजट अच्छा है तो। यहाँ पे इनका एक स्पा भी है, O2 spa करके। तो सामने देखिए द लोहियास करके एक प्रॉपर्टी है। यहाँ पे कुछ शॉप है बीच वियर से related. This is the Lohias hotel, अच्छा होटल है, बड़ा है, ठीक है। और this is Duclay hospital. आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो do checkout. यहाँ पे RT-PCR वगैरह भी हो जाता है, तो अगर आपको RT-PCR करना है 1000 to 400 rupees something they charge. So RT-PCR करने के लिए ये प्लेस ठीक है, कॉल करिए और चेकआउट करिए। बाकी रात में 9-10 बजे के बाद बंद हो जाता है। इमरजेंसी सर्विसेज रहती हैं बट इतना नहीं सही है। उसके लिए मैं प्राइमरी हेल्थ केयर आपको सजेस्ट करूँगा अगर रात में ज़्यादा कुछ दिक्कत होती है। Then यहाँ पे छोटे मोटे रेस्टोरेंट्स आ जाएंगे। सामने एक जर्मन बेकरी, जर्मन कैफ़े करके कॉफ़ी शॉप है जहाँ पे आप चाय वगैरह अच्छी इंजॉय कर सकते हैं। ठीक ठाक क्राउड रहता है। ये जो येलो वाला बोर्ड देख रहे हैं आप, ये डिसेंट क्राउड है गाइस, आजकल डिसेंट क्राउड है। टीटोज लेन भी बागा, मतलब टीटोज लेन का बागा एरिया भी डिसेंट क्राउड है, अच्छा खासा क्राउड है। मतलब पहले जैसा अभी देखने को नहीं मिल रहा है, अभी सब अच्छा अच्छा है। सामने बाबा जी आते हुए, ये भी एक होटल है, Le Seasons beach resort Dew Drop. Then उसके आगे वहाँ पे novotel आ जाएगा। यहाँ पे एक शॉप है काफ़ी अच्छी बीच वेयर से रिलेटेड और नॉर्मल पार्टी वार्टी के लिए कुछ लेना हो तो। This is एस्क्रिया वाडो, जो कि ले जाता है आपको बीच की तरफ और कुछ एक होटल्स की तरफ। यहाँ से भी आप लॉरीज बीच शैक जा सकते हैं।
तो ये जो एरिया है कैंडोलिम का मेन एरिया है। फिर आगे भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे प्लेसेस हैं स्टे करने के लिए guys. This is South resto bar and banana leaf, अच्छा प्लेस है। और ये सामने है Novotel guys, Novotel another 5 star hotel. अच्छा बजट है तो आप चेकआउट कर सकते हैं, अच्छी प्रॉपर्टी है स्टे करने के लिए। सो गाइस, कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये नॉर्मल मैंने वीडियो किया है जस्ट वॉक करते हुए रोड पे, जिससे आपको अभी यहाँ पे कैसी सिचुएशन है और calangute और कैंडोलिम कैसा दिख रहा है तो वो दिखाने की कोशिश करी है। जैसे मैं वीडियोस करता हूँ वैसा वीडियो नहीं है ये, बट फिर भी सोचा आप लोगों को दिखाऊँ अभी कैसे हालात हैं यहाँ पे, कैसी सिचुएशन चल रही है। ऑलराइट, सो वीडियो पसंद आया हो then hit the subscribe button. Information अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब। आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए take good care of yourself, be happy and enjoy your life. अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Bye bye.